All India Muslim Personal Law Board और उत्तर प्रदेश सुनी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने बाराबन की जिले की रामसनेही घार तेहसील में स्थित एक सदी पुरानी मस्जिद को कथित रूप से डहाए जाने पर सक्त नाराज की जाहिर करते हुए मंगलवार को सरकार से इस वारदात के जिम्मेदार अ महसचब मौलाना खालिद सैफुलाह रह्मानी ने एक बयान जारी कर कहा, बोर्ड ने इस बात पर नाराजगी का इजहार किया है कि रामसनेही घार तेहसील में स्थित गरीब नवाज मस्जिद को प्रशासन ने बिना किसी कानूनी और चित्य के सोमवार रात पुलिस के कड मार्च के महीने में रामसनेही घार के उप जिलाधिकारी ने मस्जिद कमेटी से मस्जिद के आराजी से संबंधित कागजात मांगे थे। प्रशासन ने मस्जिद शहीद करने का जालिमाना कदम उठाया है। मौलाना सैफ उल्लाह ने बयान में कहा, हमारी मांग है कि सरकार उच्च न्यायाले के किसी सेवारत न्यायाधिश के जरिये इस वाके की जाच कराए और जिन अफसरों ने ये गैर कानूनी हरकत की है उनक किया जाए। इस बीच उत्तर प्रदेश सुनी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने भी इस घटना की कड़े शब्दों में निंदा की है। खिलाफ है बलकि शक्तियों का दुरुपयोग भी है। साथ ही उच्च न्यायाले द्वारा गत 24 अपरेल को पारित आदेश का खुला उलंगन है। उत्तर प्रदेश सुनी सेंट्रल वक्फ बोर्ड उस मस्जिद की बहाली, घटना की उच्च स्तरिय न्यायक जांच और दोशी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए उच्च न्यायाले में जल्दी मुकदमा दायर करेगा। समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष मौलाना आयाज एहमद ने भी दावा किया कि रामसनेही घाट स्थित गरीब नवाज मस्जिद को धहा दिया गया है। समद ने कहा, हम प्रशासन के इस कदम की कड़ी निंदा करते हैं और सरकार से मांग करते हैं कि मस्जिद को दोबारा बनाया जाए और उप जिलाधिकारी को निलंबित करके मामले की CBI जांच कराई जाए।